नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है माकर राशीवालो 22 जुलाइश लेकर 2 अगस्त का श्रमय आप शबी के लिए बहुत ज़्यदा खाश रमय रहने वाले हैं क्यों क्यों दोसों आपको बिता दें कि हमेशा गरों की बदलती चाल कई परकार की बदलाव करते हैं हमारे जोन में कभी निकार शकारत्मक तो कभी नकारत्मक भी परभाव होता है अगर हम शकारत्मक परभाव में शावधनियों को रखते हैं तो दोस्तों हमारे जो फल होते हैं वो हमें अच्छी तरीकेश में मिल जाते हैं उन पर किशी की नजर नहीं होती है जै दोस्तों अगर हम यश में शावधनी को रखते हैं यूग है तो शतकर नहीं रहते हैं तो दोस्तों यश में हमारे दुश्मन जो हैं हमारी पीट पेचे हमारी कारों में बिगन डाल देते ह और वे हमारी कार्यों को भी भंग कर देते हैं जिए दोस्तों एशे हिस्थिति आपके शाथ यश्व में होने वाली है अगर यश्व में आप श्रावधनी को रखेंगे तो दोस्तों आपको बता दें कि यश्व में आपकी दुश्मन रेंगते हुए आपके फैर पार शक्ते हैं गरों की जो शुब इस्तिती है इनके शाद आपको सलने की आवश्यक्ता पढ़ने वाली है तो दोस्तों यह वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें क्यों दोस्तों यह वीडियो आप शुब की जीवर के लिए किन चित्रों में कारे करने शिए आपको लाप की प्राप्त होगी यह श्में आपके घरगे महौल में पारू जुन में क्या क्या शुमतकार होंगे तो दोस्तों अंत तक दिखेगा उश्य पहले दोस्तों जोई वाग्दी वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्श में शच प्रेश करके और पर्श लेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों आपका अपने व्यक्तितु और रहन्शन के प्रती अधिक सजग रहना मित्रों और श्रयेगों के बीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छवी और अधिक निक दोस्तों और आपके विचारी आपके दूस्तों बने रहेंगे हर किशी व्यक्ति के बारे में नकार्तमक होना आपको अपने ही अंदर नकार्तमकता भी दिखा शकता है दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरोंको बदलने का जिद और किशी वी रिलेशनसीब को खराप होने के रिए दूसरोंको जविधार ठाराना आपको पेरिवेक्थी से दूर कर रहा है दोस्तों खुद के दवरा होई गलतियों की जिमिदारी उठाना आपको यश्मेश सिखना होगा इसको प्रांद दोस्तों यश्मेश आपको बदा दें कि दोस्तों भावनों की बजाए चोतराई और विवेक्षिक काम आपको लेना चाहिए परस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर रही है दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमंदि कोई सुप सुचना भी यश्मेश घर में मिल सक्ता है जिससे उच सब भरा महोल भी रहेगा शादी दोस्तों किसी अटके हुए काम को पुरा करने में भी इसमें आप सक्चम रहेंगे इसको प्रांदोस्तों ये शमें आपको बता दें कि किसी भी योजना को बनाने से पहले उस पर भली बांती विचार अवश्च कर लें बहतर होगा कि दोस्तों घर के सबी सदस्यों की सलाह आप ज़रूर ले लें दोस्तों पेसे के मामले में किसी भी पर भी यश्मे बिश्वास ना रखें खुद पर ही और फिर सबी गत्युदियों को आप अपने तरीके से समालें यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों जितनी प्रिस्तिती आपके लिए कठीन लग रही है उतनी कठना यह आपके जियोन में नहीं है केवल आपके विचारों दोवारा आप खुद को तकलिफ दे रही है इसलिए दोस्तों रोजमर्रा की जिन्दगी से थोड़ा ब्रेक लेकर फिर अपने लक्ष को बारे में सोचना आपके लिए अच्छा रहेगा इसको प्रांदोस्तों यह शमय आपके लिए सुनोंगी आपको बता दें कि दोस्तों यह शमय घर के नविकरन नतवा रख रखाव शमंदी यह जिन्दगी पर बिजार विमस हो सकता है किसी समाजी करतितियों में भी आपका शमय महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी शमय बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या फिर वहान शमंदी खरिदारी की यह जना बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है कई लाने के लिए कुछ आतमें शींतन材 करें। कि अपको बता दें कि दोस्तों आपको अपनी गलती शुरीवश्चर होगा इसलिए दोस्तों अपने दोरा हुए कामों को जो भी गरत काम थे आपके येश्यमे उन्हें ठीक करने के आपको सिच करते accessed रहे नई काम की शुरुआत करने के लिए ये जो शमें है आपके लिए उतना ठीक नहीं होगा इसलिए दोस्तों पेश्वी का निवेश करना कुछ दिनों के लिए आपके शमयों के लिए आपके टाल दें तो आपके लिए बैतर होंगे इसको प्राहत दोस्तों ये शमय, आपको बताते हैं, आपके लिए शमय होगे, दोस्तों, अपने परिवार के लिए, किसी परकार के मुद्दे पर विचार बहसा आपका हो सकता है, तथा बच्चों की भी उत्तम विचारों की वज़े से, उनकी सहारना होगी, भूमिशमंदी कारियों में भी अगर निवेश करने की आप प्लानिंग कर रहे हैं, एपरिव प्लानिंग कई दिनों से चल रही है, तो दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे, उस पर तूरत अमल करें, पैस्तितियां आपके लिए ये शमय अनुकुल रहने वाली है, इसको प्राहत द निवेश करने की आपके लिए शमय होंगे, आपको बता दें कि आपके दोवरा किये गए कामों के बारे में, दूसरों के दोवरा पर शमय मिलने की अपक्छार रखना आपके लिए तकलिक दायक हो रहा है, इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा यश्च प्र प्रविनस में लेंद देन कि जो समय होंगे पक्के बिल का इस्तमाल करें क्योंकि दोस्तों यह में किसी भी तरकी इनक्वारी के अशंका बन रही है रिटेल की अपक्षा हॉल सेल या हॉल सेल कारे ज्यादा शबल रहेंगे यह में आफिस का महल जो है बहुत ही शान्ती पूर रहेगा इसको प्राहन दोस्तों आपके केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यह में कारीशेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो तो बहुतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने कि अपक्षा अभी वर्तमान पर अपना ध्यान को आ कातरा करनी पड़ सकती है इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके केरेर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वर्तमान धीरे जिरे बहतर होंगी थोड़ी सी परिशानी आएंगी प्रंदू सावधनी रखने से आपके कारे निर्विग ने पूरे हो जाएंग दोस्तों कारे स्टलफर एस टाव की वृतितियों पर ध्यान देना भी आपके जरूरी होगा इसको प्रांत दोशमी आपके केरेड के लिए higher के लिए जैंसे होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस की क्विएलीटी को अधीक बहतर बचानी में आपको ध्यान देना च पर जरूर ध्यान दें इसको प्राव लाइप को बात करें तो दोस्तों यह अपने वेस्टम समय में जुए परिवार के लिए कुछ समय निकलना आपसे समदों को मदूर रखेगा तथा परिवार में भी खुश्याले भरावातर हो नहींगा तो दोस्तों जरूर शमय निकाले इसको प्राव दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे आपके प्रेम जीवन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साती के साथ उचीत तालमिल बिठा कर रखने के लिए आपको शयुग आवश्यक है बिवातर शमन्दों से दूरी बना कर यह आपके शयुआ में लव लाइप के लिए बैतर होंगे इसको प्राव दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे आपको बता दें कि पारिवर गवातावरन शुक्माई बना रहेगा तथा घर के सबीश अदर्स आपस में प्रभूलित भी तथा खुश रह कि इसको प्राव दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पती-पद्ली दोनों ही वैस्ता की वज़र से घर पर शुमाई नहीं दे पाएंगे प्रंतु घर का महाल जो एक खुशलमा बना रहेगा किसी भी परकार की चिंता ना क करें इसको अजय s è due OSGen के सवा дети तो दोस्तों अत्याधी काम की वज़र से आपका चिर शौभा हुए उन्हें टिर शुमाई और योगा करना याश्मे आपके शमस्या का उचित निवारण होगा, तो दोस्वों, इन पर जरूर ध्यान दें, इसको बादो से यश्में आपके स्वास्त लिए ज़मँयोंगे, आपको बता दें लपरवाई ना करें दिथा ऊचित इलाच यह समें जरूर ले अपको बता दें कि श्वास अंत्र तक ठीक होगा किसी परकार की चिंतार ना करें परओ सथो लपरवाई आपके लिए ऊचित नहें होगी और इन सवी चीजों का ध्यान जरूर रखें ये आपके स्वाद के लिए ही बहतर होंगे